हेलो गाइस, तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो में हम गुप्त काल के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि भारत का स्वर्णिम युग भी इसे बोला जाता है या भारत का स्वर्ण काल भी इसे बोला जाता है। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो यदि हम गुप्त साम्राज्य को देखें या गुप्त वंश को देखें तो जो गुप्त राजवंश था एक प्राचीन भारतीय साम्राज्य था जिसने मौर्य के बाद भारत का पुनः एकीकरण किया। यानी कि अगर हम देखें जो मौर्य थे, मौर्य राजवंश था, उन्होंने पहले मगध से लेके इन्होंने पूरे भारत पर उत्तर से लेके दक्षिण तक इन्होंने अपना साम्राज्य स्थापित किया और भारत को एक एकता के सूत्र में इन्होंने बांधा था। भारत का इन्होंने पूरा राजनीतिक एकीकरण किया था, जो अखंड भारत की संकल्पना थी उसको इन्होंने पूरा किया था। लेकिन जब मौर्यों का पतन हो जाता है, मौर्य वंश का जब डिक्लाइन हो जाता है, तो उसके बाद वहाँ पे छोटे-छोटे राजवंशों का उदय होता है जो कि पूरे भारत का विकेंद्रीकरण कर देते हैं। यानी कि जो एकीकरण मौर्य साम्राज्य ने किया था अब उसका विकेंद्रीकरण हो जाता है। छोटे-छोटे राज्यों में छोटे-छोटे जो राजवंश थे वो वहाँ पे अब शासन कर रहे थे, रूल कर रहे थे। तो यदि हम देखें मौर्यों का जो साम्राज्य था, यहाँ से लेके जितना ये दिख रहा है यहाँ पे इस वाले कलर में, तो यहाँ तक ये पूरा मौर्यों का साम्राज्य था जो कि काफ़ी एक बड़ा बड़ा क्षेत्र था जिसको कि मौर्यों ने अपने अधीन किया था। तो इन्होंने पूरे भारत को एक एकता के सूत्र में इन्होंने बांधा था, एक राजनीतिक एकीकरण इन्होंने किया था। लेकिन अब हम यदि तीसरी शताब्दी में देखें तो भारत में कोई बड़ा संगठित राज्य अस्तित्व में नहीं था, क्योंकि जब मौर्यों का जब विघटन हो गया, पतन हो गया था, तो वहाँ पे इनके क्षेत्र में छोटे-छोटे राजवंशों का उदय हो गया था जो कि स्वतंत्र रूप से शासन कर रहे थे। तो इस प्रकार से यदि हम देखें तो जो मौर्य का साम्राज्य था वो छोटे-छोटे भागों में बढ़ जाता है। जैसे इस वाले क्षेत्र में चोला शासन कर रहे थे, यहाँ पे कलिंगा था, यहाँ पे कुषाणों का जो एम्पायर था वो यहाँ पे शासन कर रहा था, और यहाँ पे सातवाहनों का यहाँ पे शासन, सातवाहन लोग यहाँ पे शासन कर रहे थे, यहाँ पे पांड्या किंगडम था। तो इस प्रकार से जो मौर्यों का इतना बड़ा राज्य था, इतना बड़ा उनका साम्राज्य था, वो छोटे-छोटे राज्यों में बढ़ गया, यानी कि छोटे-छोटे राजवंशों द्वारा यहाँ पे अधिकरण कर लिया गया। तो इस प्रकार से जब मौर्य साम्राज्य का विखंडन हो जाता है तो छोटे-छोटे राजवंशों का उदय होता है। लेकिन उसमें भी सबसे जो महत्वपूर्ण शक्तिशाली राजवंश थे वो थे सातवाहनों का राजवंश और कुषाणों का राजवंश। जो ये दो राज्य थे ये उस टाइम पे एक शक्ति उभर के आते हैं, क्योंकि इनका जो क्षेत्र था वो बड़ा क्षेत्र था। जो सातवाहन थे वो दक्कन के क्षेत्र और दक्षिण के क्षेत्र में ये शासन कर रहे थे, और जो कुषाण होते थे वो उत्तर भारत के क्षेत्र में शासन कर रहे थे। जैसे यहाँ पे देखें तो ये है सातवाहनों का जो एम्पायर है, सातवाहन राजवंश है, ये दक्षिण भारत और दक्कन के क्षेत्र में इनका शासन है, और जो कुषाणाज है वो यहाँ उत्तर भारत में यहाँ पे रूल कर रहे हैं। और ये उस टाइम पे मुख्य शक्ति थे इनके, ये ज़्यादा शक्तिशाली थे औरों की तुलना में।
और जो ये था ये था कुषाणों का एम्पायर, इतना बड़ा उत्तर भारत में इनका एम्पायर था। तो जो गुप्त लोग थे वो इन्हीं के सामंत हुआ करते थे, जो बाद में इनके उत्तराधिकारी बन बैठते हैं। लेकिन अगर हम देखें जो ऐसी राजनीतिक परिस्थितियाँ वहाँ पे थी, तो इन्हीं के बीच में गुप्त राजवंश का उदय होता है, जिन्होंने संपूर्ण भारत का पुनः एकीकरण किया और गुप्त साम्राज्य की इन्होंने स्थापना की। लेकिन जो इनका क्षेत्र था वो मौर्यों की तुलना में छोटा था, क्योंकि जो मौर्यों का क्षेत्र था वो उनका जो क्षेत्र था वो बहुत बड़ा क्षेत्र था, लेकिन जो गुप्तों का क्षेत्र था वो उनसे उनकी तुलना में एक छोटा राज्य उनका था। अब आमतौर पर एक प्रश्न पूछा जाता है कि जो गुप्त थे वो कौन थे? तो गुप्तों को कोई लोग ब्राह्मण मानते हैं, कोई उनको क्षत्रिय मानते हैं, कोई उनको वैश्य मानते हैं, कोई उनको शूद्र मानते हैं। तो अलग-अलग विद्वानों ने अपने अलग-अलग तर्क दिए हैं। कोई उनको ब्राह्मण मानता है तो कोई क्षत्रिय मानता है, कोई शूद्र मानता है तो कोई उनको वैश्य मानता है। तो जो ब्राह्मण है, ब्राह्मण उनको मानते हैं हेमचंद्र राय चौधरी, ये इनको गुप्तों को ब्राह्मण बोलते हैं। और इनका तर्क ये है कि जो अग्निमित्र थे उनकी पत्नी का नाम था धारिणी, और जो इनके पुत्र थे वो गुप्त हुए। और जो धारिणी थी ये मुख्य रूप से धारण गोत्र का इस्तेमाल करते थे, धारण गोत्र का ये यूज़ करते थे। और जो धारण गोत्र था उस टाइम पे ब्राह्मण वो उसको इस्तेमाल करते थे। तो ये इनका तर्क था। और दूसरा आते हैं हम कि जो क्षत्रिय थे, तो रमेश चंद्र मजूमदार जी इनको क्षत्रिय मानते हैं और वैश्य इनको रोमिला थापर जी मानते हैं, क्योंकि जो ये गुप्त लोग थे ये अपने नाम के आगे से गुप्त का इस्तेमाल करते थे, तो गुप्त उस टाइम पे वैश्यों को बोला जाता था। और जो शूद्र हैं डॉक्टर के पी जायसवाल इनको शूद्र मानते हैं। अब हम देखते हैं कि जो गुप्त है, गुप्तों के बारे में हमें पता चलता है तो वो आखिर हमें कैसे पता चलता है? तो किसी भी चीज़ को जानने के लिए हमारे पास तीन सोर्सेस अवेलेबल होते हैं। एक होता है साहित्यिक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत और जो विदेशी यात्रियों के वृत्तांत होते हैं, उनके माध्यम से जब हम उनका अध्ययन करते हैं तब हमें किसी चीज़ के बारे में पता चलता है। तो इसी प्रकार से हमें गुप्तों के बारे में भी पता चलता है। साहित्यिक स्रोत देखें तो क्योंकि गुप्त काल में अधिकांश साहित्य लिखे गए थे, तो हमें विशाख दत्त की देवी चंद्रगुप्तम से भी पता चलता है कि गुप्तों के बारे में हमें यहाँ से पता चलता है। यहाँ से हमें चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में पता चलता है। यहाँ पे उल्लेख किया गया है कि जो चंद्रगुप्त सेकंड थे, चंद्रगुप्त द्वितीय थे, वो ध्रुवा देवी से शादी कर लेते हैं, जो कि उनके बड़े भाई रामगुप्त की पत्नी थी। क्योंकि जब जो रामगुप्त थे वो एक कमजोर शासक थे, जब समुद्रगुप्त की मृत्यु हुई तो रामगुप्त शासन वहाँ पे बैठते हैं।
लेकिन जो शक राजा थे रुद्र सिंह तृतीय, वो यहाँ पे हमला करते हैं इनके राज्य पे और रामगुप्त को हरा देते हैं और उनकी पत्नी को ले जाते हैं। तो इस पे चंद्रगुप्त द्वितीय को गुस्सा आता है और वो शक राजा जो रुद्र सिंह तृतीय थे उनको हरा देते हैं और ध्रुवा देवी को वापस ले आते हैं और रामगुप्त को मारकर ध्रुवा देवी से ये शादी कर लेते हैं। तो ये उल्लेख हमें विशाख दत्त की देवी चंद्रगुप्तम से प्राप्त होता है और शूद्रक की मृच्छकटिकम से हमें पता चलता है, वात्सायन की कामसूत्र से पता चलता है और कालिदास की विभिन्न रचनाएं जिसमें कि प्रमुख है अभिज्ञान शाकुंतलम, इससे भी हमें गुप्तों के बारे में पता चलता है। और अगर हम देखें पुरातात्विक स्रोत हम देखें तो प्रयाग प्रशस्ति जिसे कि हरिषेण ने लिखा था और हरिषेण समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था, वो उसमें समुद्रगुप्त को लिच्छवी दौहित्र बताते हैं। लिच्छवी दौहित्र का मतलब है यानी कि लिच्छवी कन्या से उत्पन्न, वो बताते हैं। और ये अपने राजा यानी कि समुद्रगुप्त का बहुत बड़ा चढ़ा के वर्णन करते हैं प्रयाग प्रशस्ति में। और इसके अलावा हम देखें बिलसाड़ अभिलेख उत्तर प्रदेश, मंदसौर अभिलेख मध्य प्रदेश। तो जो ये है बिलसाड़ अभिलेख उत्तर प्रदेश और मंदसौर अभिलेख मध्य प्रदेश, तो यहाँ से हमें कुमार गुप्त प्रथम के बारे में पता चलता है। और भितरी अभिलेख और जूनागढ़ अभिलेख, तो यहाँ से हमें जो मुख्य रूप से हमें जानकारी प्राप्त होती है वो स्कंद गुप्त के बारे में हमें जानकारी प्राप्त होती है, जो कि गुप्त वंश के एक अंतिम महान शासक थे। इसके बाद गुप्तों का भी पतन शुरू हो जाता है, क्योंकि जब एक अच्छा नेतृत्व नहीं मिलता है, एक अच्छा राजा नहीं मिलता है, तो उसी प्रकार से वहाँ किसी साम्राज्य का पतन हो जाता है। जैसे मौर्य साम्राज्य था तो वहाँ पे भी जब अच्छा नेतृत्व नहीं मिला, अच्छा राजा लोगों को नहीं मिला, तो उसी प्रकार उस वंश का डिक्लाइन हो गया। या जो कुषाण थे, कुषाणों का भी जब अच्छा नेतृत्व नहीं मिलता है तो वहाँ पे किसी साम्राज्य का पतन हो जाता है। इसके अलावा हम देखें सिक्के देखें तो सिक्कों के माध्यम से भी हमें पता चलता है, क्योंकि गुप्तों ने काफ़ी सबसे अधिक स्वर्ण की जो मुद्रा होती थी, स्वर्ण सिक्के इन्होंने जारी किए थे। और सोने के सिक्के को इस टाइम पे दिनार कहा जाता था और जो चांदी के सिक्के होते थे उनको रुपयक कहा जाता था और जो तांबे के सिक्के होते थे उनको मासक कहा जाता था। इसके अलावा इन्होंने काफ़ी इन्होंने बहुत वहाँ पे सिक्के जारी करवाए थे, जैसे कुमार देवी का इन्होंने सिक्का जारी करवाया था, या अपने समुद्रगुप्त भी हमें वहाँ पे वीणा बजाते हुए दिखते हैं, क्योंकि ये कला के प्रेमी थे। तो इस प्रकार से हमें सिक्कों के माध्यम से पता चलता है। और धनोधर प्रकार के सिक्के भी इन्होंने जारी किए थे, जिस प्रकार से चित्र में दिख रहे हैं हमें दो सिक्के दिख रहे हैं, एक तो समुद्रगुप्त का वीणा बजाते हुए सिक, ये सिक्का है और दूसरा सिक्का है। तो ये दोनों सिक्के जो हैं ये गुप्त काल से संबंधित है और इससे हमें उसके बारे में पता चलता है। और इसके अलावा हम देखें मंदिर कला देखें तो जो आज के मंदिर हमें दिखते हैं तो गुप्त काल से ही उनका आरंभ हुआ था। यानी कि गुप्त काल में मंदिर हमें अपने वास्तविक स्वरूप में दिखते हैं। यहीं से मंदिरों की शैलियों का यहाँ से प्रारंभ होता है। वेसर शैली, नागर शैली, जो मंदिरों की शैली होती है यहीं से इनका प्रारंभ होता है। और मूर्ति कला या चित्रकला आदि का यहाँ से प्रारंभ होता है, क्योंकि जो बौद्धिस्ट मॉन्क हुआ करते थे वो जगह-जगह चित्रकारी करते थे, या मूर्ति कला भी यहीं से बनी, बुद्ध की यहाँ पे मूर्तियाँ बनी। और इसके अलावा एक जो हमारे पास एक सोर्स और होता है वो होता है विदेशी यात्रियों के वृत्तांत होते हैं। जब कोई फॉरेनर यहाँ पे उस टाइम पे आता था, कोई विदेशी यात्री आता था, तो वो उस टाइम पे यहाँ के जीवन का उल्लेख करते थे, यहाँ की राजनीतिक स्थिति हो गई या यहाँ की आर्थिक स्थिति हो गई या यहाँ का समाज कैसा है, जैसा उनको दिखता था वो वैसे ही अपने लेखों में उनको लिखते थे और बताते थे। तो जो फाहियान था चीनी यात्री, वो चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में भारत में आता है और भारत की स्थिति के बारे में बताता है। वो मुख्य रूप से बौद्ध साहित्य का यहाँ पे अध्ययन करने के लिए आते हैं, लेकिन वो यहाँ पे जो उनको लगता है भारत में जो चीज़ें वो देखते हैं उनका वो विस्तृत वृत्तांत करते हैं, जिसके बारे में हमें पता चलता है। और जो अभिज्ञान संकुत अभिज्ञान शाकुंतलम थी, जो कि कालिदास जी के द्वारा रचित है, वो हमारे भारत का पहला साहित्य है जिसका कि अंग्रेजी में अनुवाद किया गया। पहले अभिज्ञान शाकुंतलम का अनुवाद इंग्लिश में किया गया था, उसके बाद गीता का अनुवाद इंग्लिश में किया जाता है। तो ये था हमारे गुप्त काल के बारे में, इनके सोर्सेस के बारे में और इसकी पृष्ठभूमि के बारे में, और जो इनके सोर्सेस थे कि हमें कहाँ से इनका जानकारी प्राप्त होती है। तो अगले वीडियो में हम इनके जो मेन राजा थे गुप्त वंश के, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। और यदि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें।